Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कैसे वर्ल्ड की टॉप मल्टीनेशनल कंपनीज में या टॉप आईटी सेक्टर कंपनीज में एक अच्छी पैकेज के साथ आपको जॉब मिलेगी, वो भी बिल्कुल फ्रेशर जॉब्स, यानी कि एक फ्रेशर कैंडिडेट कैसे ये सब सारी कंपनीज में एक अच्छी पैकेज के साथ जॉब पा सकते हैं। मैं सब कुछ इस वीडियो में ब्रीफली वाइज समझाने वाला हूं, तो बिना स्किप के वीडियोस को पूरा देखिएगा। अगर आपको लगता है आईटी सेक्टर में मुझे जाना चाहिए, एक ड्रीम है मेरा, क्योंकि हर एक कैंडिडेट का आजकल की ड्रीम जॉब होती है एक मल्टीनेशनल कंपनीज में वो काम करे टेक फील्ड में। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस अगर फ्रेशर की सोच रहे हो तो फ्रेशर्स, एज अ फ्रेशर आप यही सोच रहे होंगे कि एक अच्छी पैकेज के साथ मुझे जल्दी जॉब मिल जाए, लेकिन आप ऐसा क्यों सोचते हैं? आपको नहीं लगता है कि मुझे दो तीन से तीन साल मेहनत करनी चाहिए फिर आपको जॉब मिलेगी? नहीं, आप लोग क्या सोचते हैं कि मुझे जल्द पैकेज मिल जाएगा अच्छी के साथ। क्यों? पैसे की बात नहीं है, पैसे यहाँ पर बचत होता है टाइम की, दो से तीन साल बच जाते हैं। अगर किसी भी एम्प्लॉयज़ की जर्नी देखो तो उसमें आपको पता लगता है पहले एकदम लो सैलरी से स्टार्ट होता है, फिर दो से तीन साल वो वर्क करते हैं उसकी, तब जाके उनकी पैकेज में हाइक मिलती है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि वो दो से तीन साल आपको बचत मिल रही है और बिल्कुल एक हाई सैलरी के साथ, यानी कि एक बढ़िया पैकेज के साथ जो है आपको जॉब्स मिलने वाली है वो फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए, तो कैसा लगेगा? आजकल स्टूडेंट यही सोचेंगे जो भी टॉप मल्टीनेशनल कंपनीज है सर उसमें तो सिर्फ जो एक्सपीरियंस होता है उसी को जॉब्स मिलती है, स्किल होता है उसी को जॉब्स मिलती है। नहीं यार, बिल्कुल सोच आपकी गलत है। फ्रेशर कैंडिडेट को भी जॉब्स मिलती है, फ्रेशर्स को जॉब मिलती है, क्यों नहीं मिलेगी? आपके पास जो स्किल्ड होनी चाहिए। हज़ारों ऐसे एग्जाम्पल हैं जिनके पास एक्सपीरियंस है चार से पाँच साल का भी, लेकिन फिर भी वो है अनएम्प्लॉयड है या फिर बढ़िया कंपनी में जॉब उसको नहीं मिल पाती है, बिकॉज रीज़न यही है कि उसके पास स्किल्ड नहीं है। यानी कि सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर क्या है, आपका स्किल्ड होना, ना कि एक्सपीरियंस होना, ना ही आईटी सेक्टर से बिलोंग करता है। यहाँ पर कोई भी कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आजकल की टेक जॉब्स के बारे में जो दो स्किल्स के बारे में बता रहा हूँ, सबसे पहला क्या होने वाला है कि आप नॉन टेक फील्ड से बिलोंग करते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है सी एस आई टी से बैकग्राउंड से आप हैं। यानी आजकल की डेट में आईटी सेक्टर में जॉब्स लेना सिर्फ स्किल मैटर करता है, कोई भी डिग्रीज मैटर नहीं करती, ना ही कोई एक्सपीरियंस मैटर करती है। ओके, अब स्किल्स की बात रही तो ऐसी बात नहीं है कि सर एक्सपीरियंस मैटर नहीं करती, मैंने ये नहीं कहा है एक्सपीरियंस मैटर नहीं करती, एक्सपीरियंस के साथ स्किल दे तभी मैटर करती। मान लो अगर मैं कोई एग्जांपल ले रहा हूँ आपको, जैसे मैं, मैं एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हूँ, मेरे पास प्रैक्टिकल की कमी है, मैंने प्रैक्टिकल कभी किया नहीं। अगर कोई मिस्त्री आता है जिसे ट्रांसफार्मर बनाना आता हो, वो बिल्कुल है टेंथ पास है, तो यहाँ पर कंपनी किसे जॉब्स में लेगी? मैं मुझे तो सब कुछ मालूम है, बट क्या है ट्रांसफार्मर खोल दो तो मेरे हाथ पांव कांपने लगते हैं। तो जॉब्स तो भैया उन्हीं को मिलेगी ना जिसको स्किल्ड के पास है, सीधी सी बात है। तो डिग्री मायने नहीं करती आजकल की डेट में। हजारों ऐसे एग्जाम्पल हैं जो नॉर्मल डिग्री से पास आउट हैं, नॉर्मल कॉलेज से आए हैं और आराम से एक टेक फील्ड में अपने स्किल के साथ 4.5 लाख के पैकेज के साथ आज जॉब कर रहे हैं मार्केट में।
वो भी बिल्कुल फ्रेशर्स। तो गाइज मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि कैसे आप एक फ्रेशर्स कैंडिडेट एक सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में अच्छी पैकेज के साथ कैसे जॉब पा सकते हैं। एक चीज़ यहाँ पर मैं बता दूं, आजकल आप ये भी सोचोगे सर नहीं लिया जाता ऐसा, हम हज़ारों रिज्यूम डाल सके हैं, कुछ कर चुके हैं, सीजीपीए marks कम है वगैरह, तो आजकल कुछ भी मैटर नहीं करती। मान लो आप एक एम्प्लॉयर हो और एम्प्लॉयर हायर करना चाहते हैं, आपकी कोई कंपनी है किसी भी सेक्टर में, मान लो आप हायर करना चाहते हैं, आप हज़ारों कैंडिडेट को यहाँ पर बुलाएं, आपको लगता है कोई एक्सपीरियंस बंदा है और कोई बिल्कुल फ्रेशर्स बंदा है, लेकिन जो फ्रेशर्स है उसको सब कुछ काम आता है, प्रैक्टिकली आपको दिखा देगा करके, लेकिन जो एक्सपीरियंस है उसको नॉलेज ही नहीं है, तो आप रखोगे किसको भैया? आप इसी को रखोगे ना, ये तो कर देगा, इसको आपको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, जाहिर सी बात है। तो बिल्कुल इसी तरह टॉप आईटी सेक्टर की कंपनियां सोचती है, किसी के पास वक्त नहीं है आपको समझाने की और आपको ट्रेनिंग देने की। दिक्कत यही है, आप काम में आओ और बढ़िया से स्टार्टिंग कर दो अपनी फेज में। अब हम आते हैं स्किल्स पे। भैया वो कौन सा स्किल्स है जो बार बार आप बात कर रहे हैं जिसको लेकर हम आईटी सेक्टर में बढ़िया जॉब पा सकते हैं? और जो स्किल्स के बारे में बात कर रहा हूँ गाइस, इसका बहुत ही ज़्यादा हाईली डिमांड है, बहुत ही ज़्यादा आपको सैलरीज मिलने वाली है, इसमें हाईली प्रमोशंस होती है, सैलरी हाइक होता है एंड वर्क भी उसी प्रकार का होता है। काफ़ी सारी इस कंपनियां हैं और काफ़ी ज़्यादा इस जॉब्स की अभी जो है वो मार्केट में बहुत ज़्यादा चल रही है, क्योंकि डिमांड बढ़ रहा है यार। टेक सेक्टर की कंपनियां इतनी बढ़ चुकी है कि यहाँ पर जितनी भी टेक फील्ड में जॉब्स अपॉर्चुनिटी है, इस स्किल्स का सबसे ज़्यादा डिमांड है। तो गाइस एक ग्राफ के जरिए मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आईटी सेक्टर की कंपनियाँ जो है वो यहाँ पर जॉब्स के लिए स्किल्स किसकी डिमांड है। देखो मान लो किसी एक, एक से लेकर उनचास एम्प्लॉयज़ हैं किसी कंपनीज में, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा ये अपॉर्चुनिटीज़ दिख रही है, ये जॉब्स है, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो डिमांड आपको लग रहा होगा ये ब्लू वालों का है, ये हमेशा रहता है, अगर कम भी होती है फिर भी इसका डिमांड ज़्यादा है। तो ये ब्लू आपका है full stack developer. Full stack developer ये होता है, मान लो अगर आप कोई भी वेबसाइट रनिंग कर रहे हैं तो फ्रंट साइड में जो आपको दिखता है ना वो आपका फ्रंट एंड होता है, और जो बैक एंड में वर्क होता है उसे कहते हैं back end developer. Okay, front end developer and back end developer, और जो उसको दोनों आता है यानी उसे कहते हैं फुल स्टैक डेवलपर। तो इनका डिमांड सबसे ज़्यादा है, आप देख सकते हैं ये टॉप जितने भी कंपनीज है आजकल की डेट में सबसे ज़्यादा फुल स्टैक डेवलपर की डिमांड है, अपने नाम सुना ही होगा। अब यहाँ पर आपको डाउट ले सकता है भैया इतनी बड़ी स्किल्स है ये, तो इसके लिए हमें जावा भी करनी चाहिए, पाइथन भी चाहिए, क्योंकि आपको पता है ये सब चीज़ें कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड होता है, कंप्यूटर एंड आईटी सेक्टर से, जिसकी डिग्री के लिए चार साल वक्त लिया जाता है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, आप बिल्कुल यहाँ पर जो है कुछ ही समय में इसको सीख करके एक अच्छी जॉब पा सकते हैं, चाहे आप टेक फील्ड से हैं या नॉन टेक फील्ड से हैं। देखो एक ग्राफ देखो जावा और पाइथन के बारे में। देखिए गाइस जावा है बहुत हाईली प्रोग्रामिंग है, जावा के बिना किसी भी डेवलपर को करना एक इम्पॉसिबल जैसा लगता है, लेकिन अब ऐसा नहीं है गाइस, अब पाइथन का ग्रोथ है काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। जावा बेसिकली क्या है, एक बढ़िया कोडिंग लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, वो थोड़ा सा टफ लेवल होता है। लेकिन यहीं पर जो पाइथन है ये बहुत ही ईजी है, नॉन टेक फील्ड से बिलोंग करते हैं तो आराम से इसे लर्निंग आप कर सकते हैं। और इसकी ग्राफ देख सकते हो, ये पाइथन का ऊपर जा रहा है। यहाँ पर अगर कुछ सालों से देखो तो पाइथन काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली यहाँ दिखा रही है, जिसके ज़रिए यहाँ पर स्टूडेंट को जॉब्स मिली है। ये ईयर के हिसाब से मैं आपको ग्राफ बता रहा हूँ। और इसका आजकल बहुत ही ज़्यादा डिमांड है एक पाइथन फुल स्टैक डेवलपर का। चलिए बात करते हैं कि ये भैया ये फुल स्टैक डेवलपर जो है वो हम कैसे बनेंगे, कैसे पाइथन सीखेंगे, क्योंकि इसमें आपको पता है चार साल लगता है डिग्रीज करने में, बट ऐसा है कुछ नहीं। आजकल इंडस्ट्री आजकल कॉलेजेस इतना नहीं पढ़ाती जो इंडस्ट्री डिमांड करती है। कॉलेज में तो ये बता दिया जाएगा कि राम जो दशरथ का बेटा था इसका इस तरह से वनवास हुआ, यहाँ पर हुआ, रावण मारा, लेकिन पूछा क्या जाएगा, जॉब्स तो आपको यही मिलेगी भैया रावण का वध किसने किया, सीधी सी बात है। तो आप डायरेक्टली आपका आंसर तो राम है, लेकिन इसमें रामायण पूरा पढ़ा दिया जाता है आपके इंस्टीट्यूट में। बस यही चीज़ है, इसी को फॉलो करते हुए कुछ ही मंथ में, कुछ ही आ, समय में आप आराम से एक फुल स्टैक डेवलपर की पूरी नॉलेज आपके पास होगी और अच्छी जॉब्स के लिए एलिजिबल होगी। कल की डेट में जो सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है गाइस, जो आपको एक फुल स्टैक डेवलपर बना के आपको जॉब्स प्रोवाइड करेगी, उसका नाम है C C B P four point zero। एक प्रूवन पाथ कैरिकुलम है जहां पर आपको ये स्किल्स करवा के आपको जॉब्स भी प्रोवाइड करेगी। क्योंकि ये जो प्लेटफॉर्म है गाइस खुद एक नीट आई द्वारा, माइक्रोसॉफ्ट या फिर आपके जो अमेजोन्स में काम किए उन्हें काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, इन लोगों द्वारा यहाँ पे प्लेटफॉर्म लॉन्च की गई है। इस प्लेटफॉर्म का सिर्फ ये मतलब नहीं है आपको सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा, यहाँ पर आपको जॉब्स भी मिलेगी जो कि अप्रॉक्सीमेटली 4.5 लाख से लेकर 9 लाख तक की औसत पैकेज के साथ आपको software jobs दिलवाएगी। इनके पास गाइस हजारों ऐसे कंपनीज हैं टॉप आईटी सेक्टर वाली जो कि जॉब प्रोवाइड कर रही है, स्टूडेंट को लगातार हायर कर रही है। एंड कई सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको यहाँ पर जॉब्स मिली है एक टॉप कंपनीज में अच्छी पैकेज के साथ। तो गाइस एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है हजारों कंपनीज में या टॉप आईटी सेक्टर के जॉब्स लेने के लिए। बहुत सारे कैंडिडेट देख सकते हैं, ऑप्शन है, एग्जाम्पल है आप सभी कैंडिडेट के लिए जिनको जॉब्स मिली है। यहाँ पर एक सिंपल सा कैरिकुलम होता है कुछ आ, समय के लिए जो आपको step one, step two, step three and step four तक आपको जो है स्टेप करवा के, यानी कि बेसिक से लेकर आपको एडवांस तक की स्किल्स करवा के जॉब्स प्रोवाइड कराएगी। तो अमेजिंग प्लेटफॉर्म है गाइज ये nxtwave की C C B P four point zero की प्रोग्राम। जितने भी कैंडिडेट्स हैं जाओ जाकर फ्री डेमो के लिए सेशंस बुक करें। यहाँ पर बुक के फ्री डेमो सेक्शंस पे लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आज ही फ्री में डेमो बुक करनी है तो बिल्कुल यहाँ पर जाओ, जल्दी करें। और इसके जितने भी लेकर सी डी एस के बारे में, जॉब्स को लेकर या फिर अपने डेवलपमेंट स्किल्स को लेकर जितनी भी डाउट्स है आप इनसे आस्क कर सकते हैं एक सिंपल सा फ्री डेमो बुक करके। और सबसे अब अच्छी बात यहाँ पर गाइस पंद्रह हज़ार तक के स्कॉलरशिप जीतने का मौका भी है आप सभी कैंडिडेट के लिए। तो इस तरह की अपॉर्चुनिटी छोड़ो मत, जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद। और इनका एक खुद का यूट्यूब चैनल है nxtwave की, यहाँ पर कई सारी मैंने चीज़ें देखी है जो कि काफ़ी लोगों को जॉब्स मिली है। तो अमेजिंग प्लेटफॉर्म है यार, मेरे द्वारा आपको सूचित किया जाता है, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, जाओ जाकर फ्री की डेमो सेशंस बुक करें। कुछ डाउट है तो कमेंट करके बताएं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।